स्टूडेंट्स, हम डिस्कस करेंगे weekly current affairs के बारे में। Current affairs का जो पीडीएफ है हमारे Telegram Channel के ऊपर अवेलेबल है स्टूडेंट्स, तो वहाँ से आप इसे रीड कर सकते हो। डिस्कशन को स्टार्ट करते हैं स्टूडेंट्स। फर्स्ट प्लेस जो न्यूज़ के अंदर है वो है दार्जिलिंग हिल्स का एरिया। स्टूडेंट, दार्जिलिंग हिल्स का जो एरिया है वो आपको दो बजे से न्यूज़ के अंदर देखने के लिए मिलता है। जनरल इलेक्शन के दौरान में कुछ पॉलिटिकल पार्टीज के द्वारा गोरखाज का कुछ सब ट्राइब है, उनके शेड्यूल ट्राइब का जो स्टेटस है उसको यहाँ पे डिस्कस किया गया। तो स्टूडेंट्स, आपको गोरखाज के रिगार्डिंग में कुछ बेसिक इन्फॉर्मेशन पता होनी चाहिए कि गोरखाज का जो डोमिनेटेड एरिया है उसे हम गोरखालैंड के रूप से जानते हैं और उसी गोरखालैंड के अंदर में आपको जो दार्जिलिंग हिल्स है वो देखने के लिए मिलता है। आप देखिए कि गोरखालैंड को एज ए सेपरेट टेरिटरी के रूप से रिकॉग्नाइज किया जाए, उसके रिगार्डिंग में एक मूवमेंट है वो आपको देखने के लिए मिलता है 2017 के समय में। 2017 के समय जो मूवमेंट है अपने पीक के ऊपर था, जब गोरखालैंड को एक सेपरेट टेरिटरी का जो स्टेटस है उसके रिगार्डिंग में वो मूवमेंट है उसको कैरी किया गया था। नेक्स्ट अगर हम बात करें स्टूडेंट, the Hindu newspaper के अंदर एक रिपोर्ट है वो पब्लिश हुआ दोआर का जो रीजन है उसके रिगार्डिंग में। दोआर का जो रीजन है वो आपको टी प्लांटेशन के पर्सपेक्टिव से देखने के लिए मिलता है। तो आप देखिए कि टी प्लांटेशन से रिलेटेड जो वर्कर्स हैं उनकी वर्किंग कंडीशन के बारे में डिस्कस किया गया है कि उनको जो वेज है वो काफ़ी कम पे किया जाता है। इसके अलावा स्टूडेंट्स हेल्थ का जो फैसिलिटीज है वो काफ़ी कम अवेलेबल है उनके रिगार्डिंग में। उन सभी वर्किंग कंडीशन है, वेज का जो पर्सपेक्टिव है उन सभी के बारे में डिस्कस किया गया उस रिपोर्ट के अंदर में दोआर का जो रीजन है उसके रिगार्डिंग में। तो आप देखिए कि जो दोआर का जो रीजन है वो टी प्लांटेशन के रिगार्डिंग में जाना जाता है और दार्जिलिंग का जो टी है वो काफ़ी ज़्यादा फेमस है। तो अगर हम दार्जिलिंग हिल्स के पर्सपेक्टिव से जो यहाँ पे इम्पोर्टेंट इन्फॉर्मेशन है उसको अगर हम यहाँ पे डिस्कस करें तो स्टूडेंट्स हिमालयाज़ का जो ईस्टर्न पार्ट है उस वहाँ पे ये जो दार्जिलिंग हिल्स का जो एरिया है वो सिचुएटेड है। वेस्ट बंगाल का जो नॉर्दर्न पार्ट है वहाँ पे आपको ये देखने के लिए मिलेगा दार्जिलिंग हिल्स का एरिया जो काफ़ी ज़्यादा डिफरेंट है। वेस्ट बंगाल का जो कल्चरल थिंग्स है उनसे काफ़ी ज़्यादा आपको जो डिफरेंट है वो देखने के लिए मिलेगा। तो ईस्टर्न पार्ट ऑफ हिमालयाज़ के अंदर सिचुएटेड है स्टूडेंट। ज्योग्राफी के अंदर जब भी आप हिमालयाज़ के बारे में रीड करते हो तो हिमालय सिस्टम को यहाँ पे डिवाइड किया जाता है हर एक एरिया के रिगार्डिंग में। आप देखिए आपको वेस्टर्न पार्ट ऑफ हिमालयाज़ देखने के लिए मिलता है जिसको कि कश्मीर हिमालयाज़ के रूप से भी जानते हैं। नेक्स्ट अगर हम बात करें स्टूडेंट्स, आपको मिडिल हिमालयाज़ देखने के लिए मिलता है जो कि हिमाचल प्रदेश और उत्तराखंड के अंदर सिचुएटेड है। और थर्ड अगर हम यहाँ पे डिस्कस करें स्टूडेंट्स ईस्टर्न हिमालयाज़ के बारे में तो आप देखिए कि ईस्टर्न हिमालयाज़ को यहाँ पे नेपाल हिमालयाज़ या भूटान हिमालयाज़ के रूप से भी जाना जाता है। तो ईस्टर्न हिमालयाज़ के पार्ट के अंदर जो दार्जिलिंग हिल्स है वो आपको देखने के लिए मिलता है। इंडिया का जो स्ट्रेटजिक इंपॉर्टेंस है उसकी वजह से भी ये इंपॉर्टेंट एरिया है। आप देखिए कि जो सिलीगुड़ी कॉरिडोर का जो एरिया है जो कि हमारा नॉर्थ ईस्ट का जो कनेक्टिविटी है उसके पर्सपेक्टिव से इम्पोर्टेंट है। तो उसी सिलीगुड़ी कॉरिडोर के अंदर में आपको दार्जिलिंग हिल्स का जो एरिया है वो सिचुएटेड देखने के लिए मिलता है। स्टूडेंट्स इसको इंडिया का जो चिकन नेक है उसकी वजह से भी जाना जाता है। आप देखिए कि एक नैरो कॉरिडोर का एरिया है जो कनेक्ट करता है नॉर्थ ईस्ट का जो हमारे यहाँ पे पार्ट है उसके साथ में।
स्टूडेंट्स, आपको यहाँ पे एक इंसिडेंट के बारे में पता होना चाहिए। 2017 के समय में भूटान के अंदर एक जगह है डोकलाम, भूटान के अंदर एक जगह है डोकलाम। तो आप देखिए कि डोकलाम का जो एरिया है वहाँ पे चाइना के द्वारा जो क्लेम है वो किया गया था। इंडिया की जो डिफेंस फोर्सेज है उनके द्वारा भूटान का अंदर जो क्लेम किया गया डोकलाम रीजन के अंदर में उसको डिफेंड किया गया था इंडिया की डिफेंस फोर्सेज के द्वारा। आप देखिए कि फ्यूचर के समय में कोई प्रॉब्लम ना देखने के लिए मिले इंडिया के नॉर्थ ईस्ट के रिगार्डिंग में, क्योंकि आप देखिए कि वो जो डोकलाम का जो एरिया है, हमारा जो ये चिकन नेक है, सिलीगुड़ी कॉरिडोर का जो एरिया है उसके साथ में काफ़ी नियर बाई एरिया के अंदर सिचुएटेड होने की वजह से इंडिया की जो डिफेंस फोर्सेज है उनके द्वारा फ्यूचर का जो थ्रेट है उसके रिगार्डिंग में उसको डिफेंड किया गया था 2017 के ही समय में। और 17 के समय ही आपको यहाँ पे गोरखालैंड का जो इश्यू है वो देखने के लिए मिलेगा। अगर हम बात करें स्टूडेंट दोवार का जो रीजन है उसके बारे में, तो आप देखिए कि हिमालयाज का जो फुट हिल्स है वहाँ पे ये सिचुएटेड है। आपको बेसिकली जो सिक्किम से ओरिजिनेट होने वाला एक रिवर देखने के लिए मिलता है, सिक्किम के बाद में ये वेस्ट बंगाल के अंदर फ्लो करता है। तीस्ता रिवर, आप देखिए कि तीस्ता रिवर 2023 के समय में वहाँ पे फ्लड की वजह से भी ये न्यूज़ के अंदर में था। तीस्ता रिवर के अंदर में आपको जो फ्लड है वो देखने के लिए मिलता है, जिसकी वजह से काफ़ी कुछ डैमेज आपको देखने के लिए मिलेगा सिक्किम के अंदर में। तो आप देखिए कि तीस्ता रिवर यहाँ पे वेस्ट बंगाल के पार्ट के अंदर जो सिचुएटेड है, आसाम के अंदर जो धानसरी नाम का जो रिवर है उसी का जो मिडिल पार्ट के अंदर में जो दोवार का जो रीजन है वो सिचुएटेड है। टी प्लांटेशन की वजह से काफ़ी ज़्यादा फेमस है दोवार का जो रीजन है। 1874 के समय फर्स्ट टाइम यहाँ पे जो टी प्लांटेशन का जो गार्डन है उसको लगाया गया था। और इंडिया के अंदर आप देखिए कि जो ज्योग्राफिकल इंडिकेशन आपको देखने के लिए मिलेगा जीआई टैग, तो इंडिया का जो फर्स्ट जीआई टैग है वो दार्जिलिंग टी को ही दिया गया था स्टूडेंट्स। स्टूडेंट्स आपको यहाँ पे एक जो पॉलिटी एंड मॉडर्न हिस्ट्री के रिगार्डिंग में भी एक इन्फॉर्मेशन होना चाहिए। आप देखिए कि पॉलिटी एंड मॉडर्न हिस्ट्री के अंदर हम कुछ एक्ट्स हैं उनके बारे में रीड करते हैं जो हमारे यहाँ पे कॉलोनियल एरा के समय के कुछ एक्ट्स हैं। तो स्टूडेंट्स एक एक्ट के अंदर में जो ईस्ट इंडिया कंपनी है, जो ईस्ट इंडिया कंपनी है उसका बेसिकली मोनोपोली है उसको अबोलिश कर दिया गया था। बट आप देखिए दो एरियाज़ के अंदर उसका जो मोनोपोली है वो आपको देखने के लिए मिलता है। एक मोनोपोली आपको टी के अंदर देखने के लिए मिलेगा और एक चाइना के पर्सपेक्टिव से जो ट्रेड है उसके रिगार्डिंग में, तो वो किस एक्ट के अंदर में मेंशन किया गया है ये आपको बताना है comment सेक्शन के अंदर में, ये आपका होमवर्क है। आपको पता होना चाहिए क्या वो गवर्नमेंट, क्या बेसिकली वहाँ पे जो चार्टर एक्ट ऑफ 1833 है जिसके अंदर आप देखिए कि कम्प्लीटली जो कंपनी का जो मोनोपोली है उसको अबोलिश किया गया था। क्या यहाँ पे चार्टर एक्ट ऑफ 1813 है जिसके अंदर में यहाँ पे चाय और चाइना के पर्सपेक्टिव से जो मोनोपोली है वो आपको कंपनी का देखने के लिए मिलेगा। तो स्टूडेंट्स ये दार्जिलिंग हिल्स के बारे में था, दोवार के रीजन के अंदर है, ईस्टर्न पार्ट ऑफ हिमालयाज के अंदर में है, स्ट्रेटजिक इंपॉर्टेंस भी है। और आप देखिए कि दोवार के बारे में हमने देखा कि धानसरी रिवर वेस्टर्न पार्ट के अंदर फ्लो करती है और आपको जो धनस धनसरी ईस्टर्न पार्ट के अंदर और तीस्ता रिवर वेस्टर्न पार्ट के अंदर आपको देखने के लिए मिलेगा। नेक्स्ट अगर हम डिस्कस करें स्टूडेंट्स इंग्लिश चैनल के बारे में है। आप देखिए इंग्लिश चैनल इस वजह से न्यूज़ के अंदर है, इलीगल एमिग्रेंट्स की वजह से। यूके के अंदर एक बिल है उसको भी पास करवाया गया है जिसके अंदर रवांडा के अंदर डिपोर्टेशन है वो किया जाएगा, जो पर्सन यहाँ पे इलीगल डॉक्यूमेंट्स के थ्रू एंट्री करते हैं इंग्लैंड के अंदर में। तो आप देखिए कि इंग्लिश चैनल के बारे में आपको पता होना चाहिए, जो आपको बेसिकली इंग्लैंड और फ्रांस के बीच में देखने के लिए मिलता है। अटलांटिक सी है उसी का ये पार्ट है। One of the busiest shipping area के रूप से वर्ल्ड के अंदर आपको ये देखने के लिए मिलेगा। काफ़ी सारा जो ट्रेड है वो यहाँ से कैरी आउट किया जाता है। और आप देखिए कि यहाँ पे जो नॉर्थ सी का जो एरिया है वो सिचुएटेड है। स्टूडेंट्स इंग्लिश चैनल के बारे में आपको पता होना चाहिए कि अटलांटिक सी का ये पार्ट है, ये सेपरेट करता है यहाँ पे सदर्न पार्ट ऑफ इंग्लैंड को फ्रांस के साथ में इसके द्वारा सेपरेट किया जाता है। स्टूडेंट्स इंग्लैंड का कुछ रिवर्स हैं उनके द्वारा इनफ्लो भी किया जाता है इस इंग्लिश चैनल के अंदर में। आप देखिए कि रिवर टेस्ट है, रिवर तमार है। तमार आपको एक यहाँ पे एंशिएंट सिटी है वो भी देखने के लिए मिलता है। तमार नाम का एक हेरिटेज सिटी है वो सिचुएटेड है। इसके अलावा आप देखिए कि रिवर आपको सीन है वो देखने के लिए मिलता है जिनके द्वारा इनफ्लो है वो किया जाता है इस इंग्लिश चैनल के अंदर में। अगर हम रवांडा के बारे में डिस्कस करें स्टूडेंट, तो जब भी आप यहाँ पे अफ्रीका का जो मैप है उसे देखोगे अपने एटलास के अंदर में, तो आप देखिए एक लैंडलॉक, लैंडलॉक ये कंट्री आपको देखने के लिए मिलता है जहाँ पे इलीगल एमिग्रेंट्स हैं उनको डिपोर्ट कर दिया जाएगा। और ये रिफ्ट वैली का जो पार्ट है उसके अंदर में ये सिचुएटेड है। आप देखिए कि अगर सपोज कीजिए अफ्रीका का जो रीजन है वो सिचुएटेड है, तो यहाँ पे आपको जो रिफ्ट वैली है वो देखने के लिए मिलता है। तो रिफ्ट वैली के पार्ट के अंदर में जो रवांडा है ईस्टर्न पार्ट ऑफ अफ्रीका के अंदर सिचुएटेड है एक लैंडलॉक कंट्री के रूप से। तो आपको इंग्लिश चैनल के बारे में पता होना चाहिए। आप देखिए कि हमने बचपन के अंदर में काफ़ी बार जीके का बुक है वो रीड किया है। जीके के बुक के अंदर एक क्वेश्चन है वो देखने के लिए मिलता है आपको कि जो इंग्लिश चैनल है उसको फर्स्ट टाइम किसी इंडियन के द्वारा क्रॉस किया गया था। तो आप देखिए कि फर्स्ट टाइम किसी इंडियन के द्वारा स्विमिंग के थ्रू देखने के लिए मिलता है। आरती सा नाम से एक पर्सन है, आरती सा नाम से एक पर्सन है जिनके द्वारा इंग्लिश चैनल है उसे क्रॉस किया गया था। नेक्स्ट अगर हम बात करें रफा बॉर्डर के बारे में है, आप देखिए कि स्टूडेंट्स इजराइल के बारे में हम रीड करते हैं। इजराइल का कुछ सिटीज़ हैं उनके बारे में भी आपको पता होना चाहिए। तल अवीव है, हैपा नाम का जो सिटी है उनके बारे में, हैपा तो एक पोर्ट भी है जो इंडिया का ही, आप देखिए कि इंडिया का जो प्राइवेट कंपनी है अडानी ग्रुप, उनके द्वारा उसको बेसिकली लीज के ऊपर लिया गया है हैपा पोर्ट को। तो स्टूडेंट्स अगर हम बात करें रफा बॉर्डर के बारे में, तो जो गाजा स्ट्रिप का जो एरिया है, आप देखिए ये गाजा स्ट्रिप का एरिया है, यहाँ पे हमास का डोमिनेशन आपको देखने के लिए मिलता है। गाजा स्ट्रिप का जो सदर्न पार्ट का एरिया है वहाँ पे रफा बॉर्डर सिचुएटेड है। एकमात्र ऐसा बॉर्डर है गाजा फोर गाजा स्ट्रिप का जिसको कि यहाँ पे इजराइल का जो फोर्सेज है उनके द्वारा कंट्रोल नहीं किया जाता है।
इजराइल और हमास के कन्फ्लिक्ट की वजह से ये प्लेस है वो न्यूज़ के अंदर में था। कहाँ पे ये सिचुएटेड है, क्रॉसिंग पॉइंट है इजिप्ट का जो सिनाई पेनिनसुला है, इजिप्ट का जो सिनाई पेनिनसुला है उसके साथ में आप देखिए ये क्रॉसिंग पॉइंट के रूप से इसको यूज किया जाता है। सिनाई पेनिनसुला के बारे में अगर हम बात करें स्टूडेंट, जो मेडिटेरियन सी का जो एरिया है, इसके अलावा आप देखिए कि यहाँ से जो गल्फ ऑफ अकाबा है, ये गल्फ ऑफ अकाबा का एरिया है और यहाँ पे आपको जो बेसिकली देखने के लिए मिलेगा रेड सी का एरिया। तो आप देखिए कि मेडिटेरियन सी और रेड सी के मिडिल पार्ट के अंदर ये जो सिनाई पेनिनसुला है वो सिचुएटेड है, जो कि इजिप्ट का पार्ट है। 1967 की वॉर के समय में इजराइल के द्वारा इसको अनेक्स कर लिया गया था, बट आप देखिए कि बाद में इसको रिटर्न भी कर दिया गया था। उसी समय में इजराइल के द्वारा यहाँ पे गोलन हाइट्स का एरिया है जो काफ़ी ज़्यादा प्रोस्परस है एग्रीकल्चर के रिगार्डिंग में। तो आप देखिए कि जो गोलन हाइट्स का एरिया है उसे भी अनेक्स किया गया था इजराइल के द्वारा, उसको रिटर्न नहीं किया गया है। अभी भी इजराइल के अंडर ही आपको देखने के लिए मिलता है। गैलीलियो नाम का यहाँ पे जो सी है वो भी सिचुएटेड है। गोलन हाइट्स काफ़ी ज़्यादा प्रोस्परस एरिया है एग्रीकल्चर के पर्सपेक्टिव से। नेक्स्ट अगर हम बात करें सिनाई पेनिनसुला के बारे में, हमने रीड किया स्टूडेंट्स यूपीएससी 2021 के समय एक क्वेश्चन पूछा गया था कि यहाँ पे जो मेडिटेरियन सी है, मेडिटेरियन सी का जो ईस्टर्न पार्ट है उसे हम किस नाम से जानते हैं, यहाँ पे किस नाम से इसको जानते हैं, ये आप comment सेक्शन के अंदर बताना या आप यहाँ से रीड करना। ऐसा एक क्वेश्चन है जो यूपीएससी के अंदर ऑलरेडी पूछा जा चुका है। मेडिटेरियन सी के बारे में आपको पता होना चाहिए। यहाँ पे मेडिटेरियन जो क्लाइमेट है वो भी आपको देखने के लिए मिलता है, जहाँ पे विंटर के समय जो बारिश है, विंटर के समय जो बारिश है वो हुआ करता है। साइट्रस जो फ्रूट्स हैं उनका आपको डोमिनेशन देखने के लिए मिलेगा, जैसे कि ग्रेप्स हैं, ऑरेंज हैं, उनका आपको डोमिनेशन देखने के लिए मिलता है। और हमारे यहाँ पे जो वेस्टर्न डिस्टर्बेंस है उसकी वजह से जो बारिश हुआ करता है उसके द्वारा जो मॉइस्चर गेन किया जाता है विंटर के समय में, वो यहीं मेडिटेरियन सी से ही गेन किया जाता है स्टूडेंट्स। नेक्स्ट अगर हम डिस्कस करें स्टूडेंट तो नेक्स्ट न्यूज़ है यमन के बारे में। आप देखिए कि यमन इस वजह से न्यूज़ के अंदर था कि एक इंडियन, इंडियन ओरिजिन की एक वुमेन है जिनके द्वारा यमन के अंदर विजिट किया गया, क्योंकि उनकी डॉटर को वहाँ पे कन्विक्ट कर दिया गया है एक केस के अंदर में। इंडियन अथॉरिटीज़ के द्वारा उनको बताया गया था कि आप अपने ही रिस्क के ऊपर वहाँ पे विजिट करोगे, क्योंकि इंडियन अथॉरिटीज़ के द्वारा 2017 के समय में इंडियन जो पासपोर्ट होल्डर्स हैं उनका जो विजिट है उसको अलाउ नहीं किया गया है यमन का जो कन्फ्लिक्टेड अफेक्टेड एरिया है वहाँ से। स्टूडेंट्स अभी देखिए हमने यहाँ पे रीड किया गाजा स्ट्रिप के बारे में, तो आप देखिए कि ये इजराइल का पार्ट आपको देखने के लिए मिलता है। यहाँ पे जो गाजा स्ट्रिप है वो सिचुएटेड है और गाजा स्ट्रिप का जो, अ, यहाँ रफा बॉर्डर है वो यही इसी बेसिकली जो सिनाई पेनिनसुला है उसे कनेक्ट करता है। स्टूडेंट्स यहाँ पे हम रीड कर रहे थे, ये देखिए कि स्वेज कैनाल का एरिया है जो ट्रेडिंग पार्ट के रूप से आपको देखने के लिए मिलता है। काफ़ी सारा जो ट्रेड है वर्ल्ड का इसी स्वेज कैनाल के थ्रू क्रॉस करता है। और इसी स्वेज कैनाल को बाईपास करने के रिगार्डिंग में जब इंडिया के अंदर जी ट्वेंटी का मीटिंग हुआ तो इंडिया के द्वारा आप देखिए एक प्रोजेक्ट है उसको लॉन्च किया गया था, India Middle East Europe economic corridor.
India Middle East Europe economic corridor है वो आपको देखने के लिए मिलता है, जिसका मेन पर्पज यही था कि इंडिया का जो कोस्ट है वेस्टर्न पार्ट उसको यहाँ पे कनेक्ट किया जाएगा अरेबियन जो मिडिल ईस्ट का जो पेनिनसुला है उसके साथ में, और यहाँ पे इजराइल होते हुए ये लैंड रूट आपको देखने के लिए मिलेगा रेलवे के थ्रू में। फिर आप देखिए कि यहाँ पे मेडिटेरियन सी को यूरोप के साथ में जो कनेक्टिविटी है उसको सेटअप किया जाएगा। स्टूडेंट्स अगर हम यहाँ पे डिस्कस करें तो ये सुएज कैनाल का एरिया है, ये गल्फ ऑफ आपको अकाबा का एरिया है वो देखने के लिए मिलेगा, जो कि इजराइल के साथ भी कनेक्टेड है, जॉर्डन के साथ भी यहाँ पे कनेक्टेड है। और स्टूडेंट्स ये रेड सी का पार्ट है। रेड सी के अंदर में आप देखिए कि होती रिबेलियंस के द्वारा काफ़ी कुछ अटैक किया गया था। होती जो रेबल्स हैं उनका आपको डोमिनेशन है वो यमन के अंदर देखने के लिए मिलता है। सऊदी अरेबिया यहाँ पे सिचुएटेड है। सऊदी अरेबिया का एक सिटी है जिसके बारे में हम काफ़ी बार रीड करते हैं, जिसको कि आप देखिए कि जेद्दा के बारे में जानते हैं। जेद्दा नाम का जो सिटी है वो किस वजह से न्यूज़ के अंदर आपको देखने के लिए मिलता है? Organisation of Islamic countries, Islamic countries का जो ऑर्गेनाइजेशन है जिसका कि इंडिया पार्ट नहीं है, तो आप देखिए कि ऑर्गेनाइजेशन ऑफ इस्लामिक कंट्रीज का जो हेडक्वार्टर है इसी सिटी के अंदर सिचुएटेड है, जेद्दा नाम का जो सिटी है वहाँ पे। तो एक वुमेन है, उनके द्वारा उनको यहाँ पे मदर है उनको अलाउ किया गया है। बेसिकली आप देखिए कि मदर का जो वैल्यू है उसको भी ये शो करता है कि इतना डिफिकल्ट सिचुएशन है, कन्फ्लिक्टेड अफेक्टेड एरिया है, वहाँ पे उनके द्वारा विजिट किया गया है यमन के अंदर में। स्टूडेंट्स जो रेड सी है और जो गल्फ ऑफ आदेन का जो एरिया है उसको किसके द्वारा कनेक्ट किया जाता है? यहाँ पे एक स्ट्रेट आपको देखने के लिए मिलती है। स्ट्रेट को हम जानते हैं बेबल मंदाब के नाम से, बेबल मंदाब के नाम से इस स्ट्रेट को हम जानते हैं। अरेबियन पेनिनसुला के अंदर में आप देखिए कि यहाँ पे जो स्ट्रेट है उसको हम किस नाम से जानते हैं? स्ट्रेट ऑफ होर्मुज के नाम से। स्ट्रेट ऑफ होर्मुज है वो आपको देखने के लिए मिलती है, जो गल्फ ऑफ ओमान को पर्शियन गल्फ के साथ में कनेक्ट करता है। होती रेबल्स के बारे में हमने यहाँ पे रीड किया, उनके द्वारा काफ़ी सारे कार्गो वेसल्स के ऊपर अटैक किया गया है। नेक्स्ट न्यूज़ के बारे में अगर हम डिस्कस करें स्टूडेंट्स, नेक्स्ट न्यूज़ है स्टूडेंट्स महाराष्ट्र के कुछ एरियाज के बारे में, ज्योग्राफिकल रीजन्स के बारे में। एक मराठवाड़ा का रीजन है, एक विदर्भा का रीजन है। आप देखिए कि स्टूडेंट्स ये जो डिस्ट्रिक्ट्स हैं ये बेसिकली मराठवाड़ा का पार्ट है। ये जो पार्ट है जो ईस्टर्न पार्ट ऑफ महाराष्ट्र के अंदर सिचुएटेड है, इसको कि हम विदर्भा के पार्ट के रूप से देखते हैं। इस पार्ट को हम विदर्भा का जो पार्ट है उसके रूप से देखेंगे, जहाँ पे आपको जो नागपुर नाम का जो सिटी है वो देखने के लिए मिलता है। स्टूडेंट्स अगर हम डिस्कस करें ये क्यों न्यूज़ के अंदर थे, जनरल इलेक्शन के दौरान में कुछ रिपोर्ट्स हैं उनको पब्लिश किया गया है। स्टूडेंट 2016 का प्रीलिम्स का पेपर है, उसके अंदर एक क्वेश्चन है वो पूछ लिया गया था, उसके अंदर में आप देखिए कि बुंदेलखंड का जो एरिया है जो उत्तर प्रदेश और मध्य प्रदेश के अंदर कुछ एरिया सिचुएटेड है उसके बारे में, बघेलखंड है, ऐसे कुछ एरियाज को कनेक्ट करवा लिया गया था मैच the column के अंदर में 2016 के प्रीलिम्स के अंदर में। स्टूडेंट्स मराठवाड़ा के बारे में अगर हम बात करें, ये वो ज्योग्राफिकल रीजन है जो बेसिकली निजाम का जो रूल हुआ करता था उसके अंडर में आपको देखने के लिए मिलता है। अभी आप देखिए कि 2023 के समय में जो 17 अक्टूबर 17 सितंबर का जो समय है, जिस दिन आपको ऑपरेशन पोलो के थ्रू में, ऑपरेशन जो पोलो है उसके थ्रू में बेसिकली हैदराबाद को यहाँ पे अनेक्स किया, हैदराबाद को बेसिकली पुलिस का जो एक्शन है उसके थ्रू में इंडिया के साथ में जो ऐड किया गया था। तो आप देखिए कि 17 सितंबर का जो दिन है वो मराठवाड़ा रीजन के अंदर में मराठवाड़ा लिबरेशन डे के रूप से भी सेलिब्रेट किया जाता है, जब इसको निजाम के रूल से सेपरेट करते हुए महाराष्ट्र के अंदर में ऐड किया गया। विदर्भा के बारे में अगर हम बात करें, ईस्टर्न पार्ट के अंदर सिचुएटेड है, मध्य प्रदेश के साथ अपना एरिया शेयर करता है, छत्तीसगढ़ के साथ भी अपना एरिया शेयर करता है, तेलंगाना के साथ भी अपना एरिया है वो शेयर किया जाता है यहाँ पे विदर्भा के द्वारा। स्टूडेंट्स विदर्भा का ये वही पार्ट है जो छत्तीसगढ़ का जो नक्सल अफेक्टेड एरिया है, जो सदर्न पार्ट ऑफ छत्तीसगढ़ के अंदर सिचुएटेड है, उसके साथ अपना एरिया शेयर करता है। गढ़चिरौली का जो एक डिस्ट्रिक्ट है जो महाराष्ट्र के अंदर आपको नक्सल अफेक्टेड जो डिस्ट्रिक्ट है वो देखने के लिए मिलता है। पेंच टाइगर रिजर्व देखिए कि उसका जो कुछ पार्ट है वो कुछ पार्ट आपको कहाँ पे देखने के लिए मिलेगा, मध्य प्रदेश के अंदर में। तो जो पेंच टाइगर रिजर्व का जो पार्ट है जिसको कि वहाँ पे डार्क स्काई पार्क है वो भी बनाया गया है। डार्क स्काई रिजर्व कहाँ है इंडिया का स्टूडेंट, तो वो आपको लद्दाख के अंदर देखने के लिए मिलेगा। लद्दाख के अंदर क्या सिचुएटेड है, डार्क स्काई रिजर्व है। डार्क स्काई पार्क कहाँ है, पेंच टाइगर रिजर्व के अंदर आपको देखने के लिए मिलेगा, जो कि बेसिकली इसी पार्ट के अंदर सिचुएटेड है विदर्भा के अंदर में। स्टूडेंट्स विदर्भा के अंदर में एक आपको वर्धा नाम का जो एरिया है वो भी देखने के लिए मिलता है। स्टूडेंट्स वर्धा वही जगह है जहाँ पे गांधी के द्वारा, महात्मा गांधी के द्वारा नाइनटीन थर्टीज़ के समय में जब दांडी मार्च है उसके बाद में आप देखिए कि वो साबरमती आश्रम के लिए नहीं जाते हैं गांधी जी, और उसके बाद में वर्धा के अंदर में उनके द्वारा अपना जो आश्रम है उसको सेटअप किया गया था। नेक्स्ट प्लेस के बारे में अगर हम बात करें, सियाचिन ग्लेशियर के पर्सपेक्टिव से है, हमारे डिफेंस मिनिस्टर के द्वारा विजिट किया गया था इस रीजन के अंदर में। आप देखिए ये जो रीजन है ये वर्ल्ड का हाईएस्ट बैटल ग्राउंड है वो आपको देखने के लिए मिलता है। इंडिया और पाकिस्तान की जो फोर्सेज है वो वहाँ पे सिचुएटेड आपको देखने के लिए मिलती हैं, और इसी के रिगार्डिंग में आपको एक ऑपरेशन भी देखने के लिए मिलेगा, ऑपरेशन मेघदूत 1984 के समय में। UPSC Prelims 2020 के समय एक क्वेश्चन है वो पूछ लिया गया था नुब्रा वैली के रिगार्डिंग में। इसी ग्लेस इसी जो सियाचिन ग्लेशियर है जहाँ से वाटर है वो रिसीव किया जाता है नुब्रा रिवर के द्वारा। नुब्रा वैली है वो सदर्न पार्ट के अंदर सिचुएटेड है, तो उससे रिलेटेड एक क्वेश्चन पूछ लिया गया था कि सियाचिन ग्लेशियर जो यहाँ पे है नुब्रा वैली के किस पार्ट के अंदर सिचुएटेड है। नुब्रा वैली के नॉर्दर्न पार्ट का पर्सपेक्टिव से जो क्वेश्चन है वो प्रीलिम्स 2020 के अंदर पूछा गया। अगर हम इस ग्लेशियर के बारे में बात करें स्टूडेंट, तो काराकोरम रेंज का ये लॉन्गेस्ट ग्लेशियर है वो आपको देखने के लिए मिलता है। नॉन पोलार जो रीजन है, हमारे अर्थ के जो पोलार रीजन है, आप देखिए कि नॉर्थ पोल है, साउथ पोल है। उसके बाद में ये कि आपको सेकंड लॉन्गेस्ट जो ग्लेशियर है वो देखने के लिए मिलेगा। फर्स्ट लॉन्गेस्ट कहाँ पे है, ताजिकिस्तान के अंदर आपको देखने के लिए मिलता है। आप देखिए ये जो काराकोरम का जो रेंज है, इस काराकोरम का जो एरिया है, इसको बेसिकली थर्ड पोल के रूप से भी जाना जाता है। इसको थर्ड पोल के नाम से भी जाना जाता है, ये भी आपको पता होना चाहिए। और काफ़ी बार एक टॉपिक आपको देखने के लिए मिलता है, काराकोरम एनोनोमी नाम का एक जो वर्ड है वो काफ़ी बार आपको देखने के लिए मिलेगा यहाँ पे ग्लेशियर्स का जो मेल्टिंग है उसके पर्सपेक्टिव से। नेक्स्ट अगर हम बात करें स्टूडेंट्स प्रोटेक्टेड एरिया के बारे में है, आप देखिए कि कालेसर जो वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है उसको यहाँ पे डिस्कस किया गया है। कालेसर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी आप देखिए कि नेशनल पार्क भी सिचुएटेड है, हरियाणा का जो यमुनानगर का जो डिस्ट्रिक्ट है, सपोज कीजिए ये यमुना, ये हरियाणा का मैप है, तो हरियाणा के अंदर यहाँ पे जो उत्तराखंड के साथ में अपना जो एरिया शेयर करता है, जो यमुनानगर का जो डिस्ट्रिक्ट है वहाँ पे ये सिचुएटेड है। न्यूज़ के अंदर क्यों था, कुछ डैम्स के कंस्ट्रक्शन की रिगार्डिंग में यहाँ पे वर्क को स्टार्ट करना था, तो उसी को स्टे किया गया है सुप्रीम कोर्ट के द्वारा कि डैम का जो कंस्ट्रक्शन है वो नहीं कैरी आउट किया जाएगा वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्टेड एरिया के अंदर में। आप देखिए कि शिवालिक का जो फुटहिल्स का एरिया है वहाँ पे ये सिचुएटेड है हरियाणा का यमुनानगर डिस्ट्रिक्ट के अंदर में। हिमाचल प्रदेश का एक नेशनल पार्क है जिसको कि हम सिंबलबारा नेशनल पार्क के रूप से जानते हैं। उत्तराखंड का जो राजाजी नेशनल पार्क है उसके साथ में अपना जो एरिया है वो शेयर किया जाता है कालेसर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी के द्वारा। हरियाणा के अंदर दो नेशनल पार्क आपको देखने के लिए मिलते हैं, एक कालेसर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी का जो पार्ट है वहीं पे ही नेशनल पार्क भी सिचुएटेड है। तो आप देखिए कि कालेसर नेशनल पार्क है। एक आपको नेशनल पार्क यहाँ पे गुरुग्राम के अंदर देखने के लिए मिलेगा जिसको कि सुल्तानपुर नेशनल पार्क के रूप से जानते हैं। और विंटर के समय में जो माइग्रेटरी बर्ड्स हैं वो यहाँ पे काफ़ी सारे विजिट करते हैं स्टूडेंट सुल्तानपुर नेशनल पार्क के अंदर में। हरियाणा की अगर हम रामसर साइट्स के बारे में बात करें स्टूडेंट्स, एक तो आपको सुल्तानपुर जो नेशनल पार्क है उसी को रामसर साइट के रूप से भी रिकॉग्नाइज किया गया है। काफ़ी सारे माइग्रेटरी बर्ड्स वहाँ पे विजिट करते हैं। हरियाणा के अंदर एक डिस्ट्रिक्ट है स्टूडेंट, झज्जर नाम का जो डिस्ट्रिक्ट है जो basically central part of Haryana के अंदर आपको देखने के लिए मिलता है, तो वहाँ पे एक भिंडावास नाम का जो लेक है वो उसको भी बेसिकली रामसर साइट के रूप से रिकॉग्नाइज किया गया है। नेक्स्ट अगर हम बात करें पोबितोरा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी के बारे में है, कहाँ पे है स्टूडेंट्स, ये आसाम के अंदर में है। क्यों न्यूज के अंदर था, इसका जो बाउंड्री है उसके डिमार्केशन के पर्सपेक्टिव से एक केस है वो सुप्रीम कोर्ट के अंदर गया था, तो उसी की वजह से ये न्यूज़ के अंदर में था। और आप देखिए कि सुप्रीम कोर्ट के द्वारा इसके केस के अंदर ऑब्जर्व किया गया कि अगर हम इसी तरीके से वाइल्ड लाइफ है उसका वाइल्ड लाइफ को डैमेज करेंगे तो आप देखिए कि ह्यूमन वाइल्ड लाइफ का जो कन्फ्लिक्ट है वो कंटिन्यूस देखने के लिए मिलेगा। स्टूडेंट्स अगर हम बात करें पोबितारा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी के बारे में, ब्रह्मपुत्रा जो रिवर है, ब्रह्मपुत्रा रिवर आपको आसाम, सपोज कीजिए आसाम का मैप है, तो आपको इस तरीके से जो बेसिकली ब्रह्मपुत्रा रिवर है वो देखने के लिए मिलेगा। अभी हमने जो दोवार के रीजन के बारे में डिस्कस किया है वो ब्रह्मपुत्रा का जो नॉर्दर्न पार्ट है वहाँ पे सिचुएटेड है दोवार का जो रीजन है, जिसके बारे में अभी हमने जो टी प्लांटेशन के पर्सपेक्टिव से रीड किया। तो ब्रह्मपुत्रा का जो सदर्न पार्ट है, जो सदर्न बैंक है, वहाँ पे आपको ये पोबितारा जो वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है वो देखने के लिए मिलता है। आपको काफ़ी बार पता होना चाहिए आसाम के रिगार्डिंग में, आसाम के अंदर सेवन नेशनल पार्क भी हैं। और क्वेश्चन पूछ लिया जाएगा आपसे कि यहाँ पे नॉर्दर्न पार्ट ऑफ जो यहाँ ब्रह्मपुत्रा के कौन कौन से जो प्रोटेक्टेड एरिया हैं वो सिचुएटेड हैं। रायमोना है, मानस आपको यहाँ पे देखने के लिए मिलेगा जो भूटान के साथ में अपना एरिया शेयर करता है। यहाँ पे आपको जो रायमोना है वो देखने के लिए मिलता है। स्टूडेंट्स इसके अलावा आपको काजीरंगा है और भी काफ़ी सारे एरियाज हैं उनके बारे में आपको पता होना चाहिए। सेवन नेशनल पार्क हैं जो सिचुएटेड हैं कहाँ पे, आसाम के अंदर में। अगर ईस्टर्न पार्ट के बारे में बात करें तो वहाँ पे आपको डिब्रू सिकोआ है, दिहिंग पटकाई है, ऐसे जो नेशनल पार्क हैं वो देखने के लिए मिलेंगे। पोबीतारा को आप देखिए कि वो हमारे जो राइनोस हैं उनका हाईएस्ट डेंसिटी आपको देखने के लिए मिलता है पोबीतारा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी के अंदर में। इसी वजह से इसको मिनी काजीरंगा के नाम से भी जाना जाता है। एक छोटे से एरिया के अंदर में काफ़ी सारा पॉपुलेशन आपको देखने के लिए मिलता है। सावना का जो इकोसिस्टम है वो यहाँ पे डोमिनेट करता है। रेस्ट पार्ट के अंदर वाटर बॉडीज है वो आपको देखने के लिए मिलेगा। हमारे जो वन हॉर्न राइनो है उसका आईयूसीएन स्टेटस है वो आपको वल्नरेबल देखने के लिए मिलता है। उनका पोचिंग किया जाता है स्टूडेंट्स, काफ़ी बार उनका जो इलीगल पोचिंग है वो आपको देखने के लिए मिलता है जो वन हॉर्न राइनोज है उनका। नेक्स्ट अगर हम बात करें नीलगिरी तहर के बारे में है, आप देखिए कि तमिलनाडु का जो गवर्नमेंट है उनके द्वारा एक सर्वे है वो कैरी किया जाएगा और आईयूसीएन के जो रिप्रेजेंटेटिव्स हैं वो भी यहाँ पे प्रेजेंट रहेंगे उस सर्वे के दौरान में। सर्वे का बेसिक मोटिव यही है कि जो नीलगिरी तहर है उनका पॉपुलेशन है उसको काउंट किया जाए तमिलनाडु के अंदर में। और यहाँ पे बेसिकली बताया ये गया है कि इनका जो पॉपुलेशन स्टेटस है, जो पॉपुलेशन है वो काफ़ी ज़्यादा है। तमिलनाडु का ये स्टेट एनिमल है, तमिलनाडु का स्टेट एनिमल आपको देखने के लिए मिलता है। वेस्टर्न घाट का जो पार्ट है उसका एक, उसके वहाँ पे एक एंडेमिक के रूप से आपको देखने के लिए मिलेगा नीलगिरी तहर है। हाईएस्ट पॉपुलेशन केरल का एक नेशनल पार्क है, इडुकी का जो रीजन है वहाँ पे आपको इरावीकुलम जो नेशनल पार्क है वहाँ पे बेसिकली इरावीकुलम जो नेशनल पार्क है वहाँ पे हाईएस्ट पॉपुलेशन है वो देखने के लिए मिलेगा नीलगिरी तहर का। आईयूसीएन स्टेटस स्टूडेंट्स इनका एंडेंजर्ड आपको देखने के लिए मिलता है। एंडेमिक कहाँ के रिगार्डिंग में है ये? वेस्टर्न घाट का जो सदर्न पार्ट है उसके रिगार्डिंग में आपको एंडेमिक देखने के लिए मिलती है नीलगिरी तहर। ये इस तरीके का उनका फोटो है स्टूडेंट्स। आप देखिए कि तमिलनाडु गवर्नमेंट के द्वारा इनके पॉपुलेशन के रिगार्डिंग में एक नीलगिरी तहर प्रोजेक्ट है उसको भी लॉन्च किया गया है 2023 के समय में। आईयूसीएन स्टेटस के बारे में हमने रीड किया, शेड्यूल वन के अंदर में इनको प्रोटेक्ट किया गया है वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट 1972 के थ्रू में। नेक्स्ट अगर हम बात करें स्टूडेंट्स, दो आपको ट्राइब्स हैं वो भी न्यूज़ के अंदर देखने के लिए मिलती हैं। आप देखिए ये एक तीवा नाम का ट्राइब है, इसको द हिंदू का जो संडे न्यूज़पेपर है उसके अंदर में इनका जो कुछ वर्किंग प्रोसेस है उसके बारे में बताया गया था कि कैसे कुछ सोशल इंस्टीट्यूशंस है वो इनके द्वारा डेवलप किए जाते हैं जिनको कि हम समाधिज के रूप से या डॉर्मेट्रीज के रूप से जानते हैं। इस सोशल इंस्टीट्यूशंस के अंदर में आप देखिए कि जो सीनियर सिटीजन्स हैं अपने एक्सपीरियंस को यहाँ पे शेयर करते हैं यंगर पर्सन्स के साथ में, तो उस सोशल इंस्टीट्यूशन के बारे में डिस्कस किया गया है तीवा ट्राइब जो कि आपको आसाम के अंदर देखने के लिए मिलेगा। स्टूडेंट्स वुमेन्स का जो एंट्री है इस सोशल इंस्टीट्यूशन के अंदर प्रोहिबिटेड आपको देखने के लिए मिलता है, वुमेन्स को अलाउ नहीं किया जाता है इस डोरमेट्री के अंदर में या जो समाधि का जो कॉन्सेप्ट है टीवा ट्राइब के अंदर में।
नेक्स्ट अगर हम बात करें डोंगरिया कोंड के बारे में है स्टूडेंट, डोंगरिया कोंड उड़ीसा का जो नियामगिरी हिल्स का जो पार्ट है वहाँ पे ये सिचुएटेड है। बक्साइट का जो माइनिंग है वो देखने के लिए मिलता है उस नियामगिरी हिल्स का जो रीजन है वहाँ पे। आप देखिए ओडिशा का जो बेसिकली यहाँ पे माइनिंग डिपार्टमेंट है उनके द्वारा एक प्रपोजल, प्रपोजल किया गया था कि बक्साइट का जो माइनिंग है वो कैरी आउट किया जाएगा इस एरिया के अंदर में। वेदांता ग्रुप है उसका लांजीगंज के अंदर में एक रिफाइनरी सिचुएटेड है उसी के पर्सपेक्टिव से। 2070, 2013 के समय सुप्रीम कोर्ट के द्वारा ग्राम सभा का जो इम्पोर्टेंस है वो बताया गया कि ग्राम सभा से आपको कंसेंट करना चाहिए और ग्राम सभा के अंदर जो डोंगरिया कोंड नाम का जो ट्राइब है उसके पर्सन्स के द्वारा उस प्रपोजल को रिजेक्ट कर दिया गया। तो आप देखिए कि इंडिया का फर्स्ट जो इन्वायरमेंटल रेफरेंडम है वो आपको देखने के लिए मिलता है ग्राम सभा के अंदर में डोंगरिया कोंड नाम का जो ट्राइब के जो पर्सन्स है उनके द्वारा इसको रिजेक्ट किया गया था। उसी के पर्सपेक्टिव से एक नक्सलाइट मूवमेंट के रिगार्डिंग में उनका कुछ डिस्कशन किया गया एक रिपोर्ट के अंदर में। डोंगरिया कोंड कहाँ पे देखने के लिए मिलता है, उड़ीसा के रिगार्डिंग में नियामगिरी हिल्स का जो पार्ट है वहाँ पे ये सिचुएटेड है। तो स्टूडेंट्स ये कुछ ट्राइब्स के बारे में, कुछ प्लेसेस जो न्यूज़ के अंदर में थे, प्रोटेक्टेड एरिया जो न्यूज़ के अंदर थे उनके बारे में हमने डिस्कस किया। आपको यहाँ पे दो और प्लेस के बारे में पता होना चाहिए स्टूडेंट्स। आप देखिए कि जो ट्वेंटी सेकेंड जो अप्रैल का जो दिन है, ट्वेंटी सेकेंड अप्रैल का जो दिन है उसको कि यहाँ पे वर्ल्ड अर्थ डे के रूप से सेलिब्रेट किया जाता है। अर्थ डे के रिगार्डिंग में डिस्कस करते हुए वहाँ पे एक एडिटोरियल के अंदर दो प्लेसेज हैं उनके बारे में मेंशन किया गया था कि हमारा रिन्यूएबल एनर्जी के पर्सपेक्टिव से सोलार की कुछ प्लांट्स हैं जो सिचुएटेड हैं काफ़ी बिग एरिया के अंदर में। इंडिया का जो लार्जेस्ट सोलार पार्क है, लार्जेस्ट सोलार जो आपको इंस्टीट्यूशन है वो देखने के लिए मिलते हैं। एक यहाँ पे जो भाडला नाम की जो जगह है राजस्थान के अंदर में, भाडला नाम की जगह है वेस्टर्न राजस्थान के अंदर में, वहाँ पे एक प्रोजेक्ट को बताया गया है। एक आप देखिए कि कर्नाटक के अंदर में पावागढ़ नाम की जो जगह है वहाँ पे आपको एक सोलार का जो प्लांट है वो देखने के लिए मिलता है। पावागढ़ एंड भाडला नाम की जो जगह है, ये दोनों जगह आपको पता होनी चाहिए। सोलार के यहाँ पे जो प्लांट्स हैं वो सिचुएटेड हैं काफ़ी बड़े लार्ज स्केल के रूप से, तो ये दो प्लेस भी न्यूज़ के अंदर में थे। तो this is all about the यहाँ पे weekly current affairs के बारे में जिसको कि हमने डिस्कस किया। आप इसको रीड कीजिए, आप इसको रिवाइज कीजिए, जो भी इंफॉर्मेशन आपको मिला हो उसको नोट डाउन कीजिए। Thank you students, thank you very much.